दब युग की तैयारी है बोलिए भारत माता की जैवन्दे मातरम भाष्री राजीव जी इस नए भारत की संकल्पना के बारे में आपको प्रबोधन देंगे और आपके भीतर वो जोश भरेंगे जिसलिए कि आप भारत के भाग्योदे के लिए पूरी उर्जा के साथ आगे बढ़ें और भारत को विश्व की सबसे बड़ी माशक के रूप में प्रतिश्ठापित करने के लिए यदि आत्म बलिदान भी देना पड़े तो भी ना वराएं भाई राजीव जी परम पूजिनिये स्वामी जी भारत देश के सब्माने निये बहनों भाईयो अभी थोड़ी देर पहले आप स्वामी जी के मुक से सुन रहे थे भारत की जो दुरदशा है वो क्या है और भारत की दुरदशा को ठीक करने के लिए जो भारत स्वाभिमान की नीतियां है और उद्देश्य है वो क्या है मैं आप से ये बात करना चाहता हूँ कि क्या ये भारत स्वाभिमान की जो नीतिया और उद्देश्य है ये सफल होंगी क्या ये भारत स्वाभिमान का भियान सफल होगा क्या भारत का भाग्योदय होगा अक्सर हम सब कारिकरताओं के मन में समय समय पर ये प्रशन उठता रहता है आपस में हम चर्चा करते रहते हैं एक दूसरे से शंका की द्रश्टी से पूछते रहते हैं कि क्या ये अभ्यान सफल हो जाएगा क्या हम जो इक्षा करते हैं वैसा भारत बन पाएगा क्या हमारे सपनों का भारत हम अपने जीते जी देख पाएंगे मन में अक्सर ऐसा आता है मैं आपको दुनिया के कुछ देशों के उधारन देकर ये बात समझाने की कोशिश करूँगा कि ये अभियान सफल होगा और ये अभियान क्यों सफल होगा कैसे सफल होगा दुनिया के अन्य देशों में ऐसे अभियान जब जब चले हैं तो वो कैसे चले हैं क्यों सफल हुए हैं और किस उँचाई तक वो पहुँचे हैं भारत स्वाबिमान का जो अभ्यान अपने भारत में परंपुजनी स्वामी जी के नेत्तु में जो शुरू हुआ है ये अभ्यान भारत की दशा को और दिशा को ठीक करने वाला है भारत की गरीवी भारत की भुखमरी भारत की बेरोजगारी भारत के किसानों की बेवसी भारत के मजदूरों की लाचारी हमारे देश की महिलाओं बहनों पर होने वाले अत्याचार हमारी माताओं बहनों की लुटने वाली इज़त ये जो सारे गंबीर प्रशन पैदा हुए ह हमारे देश में इन प्रशनों का समाधान ढूंडने का प्रयास है ये भारत स्वाभिमान का अभियान और इस अभियान की सफलता सो प्रतिशत निश्चित है ये अभियान पूरी तरह से सफल होगा और ये अभियान पूरी तरह से सफल क्यों होगा क्योंकि ऐसे अभियान दुनिया के जिस जिस देश में जब जब चले हैं तो पूरी तरह से सफल हुए है बस प्रशन इतना है कि करने वालों का संकल्ब कितना बड़ा है अभियान उतनी जल्दी सफल हुए है करने वालों का संकल जितना बड़ा है अभियान उतनी तेजी से सफल हुए है भारत में जो अभियान अभी शुरू हुआ है व्यवस्था परिवर्तन का भारत में ये जो भारत स्वाविमान अभियान शुरू हुआ है नीतियों के परिवर्तन का ये अभियान अलग लग समय पर दुनिया के सब्तर से ज़्यादा देशों में चल चुका है मैं कुछ उधारण से आपको बताओं जैसे हम भारत स्वाविमान अभियान भारत में इस समय चला रहे हैं आज से लगबग धाई सो वर्ष पहले ऐसा ही एक अभियान जापान में चला था जब जापान विदेशी शक्तियों का गुलाम हो गया था सोलवी शताबदी में जापान के एक राजा से छोटी सी गलती हो गई और वो गलती ये होई कि उसने हॉलेंड के देश की एक व्यापारी कमपनी को व्यापार करने के लिए जापान में लाइसेंस दे दिया जापान का एक बहुत बड़ा शहर है उसका नाम है नागासाकी आप जानते हैं ये नागासा की वो शहर है जिसके उपर अमेरिका ने परमाणू बम गिराया था सन 1945 में दूसरे विश्युद की समापती पर एक और शहर है नागासा की नजदीक में हिरोशिमा वहां भी एटम बम गिराया गया था 6 अगस्त और 9 अगस्त 1945 को तो नागासा की नाम के शहर में 16 वी शताबदी में 1600 के आसपास एक डच कमपनी को व्यापार करने का लाइसेंस मिल गया वो कमपनी नागासा की में गुस गई दीरे दीरे उसका व्यापार शुरू हुआ मुनाफ़ा उनको वहां मिलने लगा तो कुछ और डच कमपनियां वहा पहुँच गए फिर उनकी मदब से कुछ फ्रांसी सी लोग पहुँच गए फिर पीछे से अंग्रेज पहुँच गए और अंत में वहां अमरीकी भी पहुँच गए 1858 तक आते आते जापान की ये हलत हो गई कि जो जापान 16 शताबदी तक संपुन स्वदेशी और स्वावलम भी था वो 1858 तक आते आते दुनिया के ये 5-6 देशों की गुलामी में फस गया जापान का एक इलाका अमेरिका ने कबजे में ले लिया एक इलाके पे ब्रिटेन का कबजा हो गया कुछ इलाके पे डच लोग काबिज हो गए हॉलेंड वासी काबिज हो गए कुछ इलाके में स्पैनिश लोग काबिज हो गए ऐसे अलग-अलग देशों ने जापान की अल हमारे यहां कुछ भाई बहन आये हैं अंडमान निकोबार से, अंडमान निकोबार एक दूइप समू है, पूरा जापान देश, अंडमान निकोबार जैसे सैकडों दीप समूहों का मिला हुआ देश है, वो पूरी तरह से मैदानी भूमी नहीं है, तो वहाँ छोटे छोटे दीप समूहों पर विदेशियों के कबजे हो गए कुछ दीप समूह, हॉलेंड वासियों के कबजे में कुछ ब्रिटेन के, कुछ अमेरिका के, कुछ फ्रांस के और कुछ स्पेन के और पूरे जापान में ये गुलामी आ गई जापान में हर वस्तू इन देशों की बिकने लगी अंग्रेजी वस्तू हैं बिकने लगी हॉलेंड वालों की वस्तू हैं वहां बिकने लगी फ्रांसीजी वस्तू हैं अमरीकी वस्तू हैं सारे दूसरे देशों की वस्तू हैं जापान में बिकने लगी और जापान के अपने जो उद्योग धंदे चला करते थे वो धीरे धीरे उजड़ते गए, खतम होते गए 16 शताबदी तक जापान में छोटे छोटे हजारों लाखों उद्योग चलते थे इन विदेशियों ने आकर जापान की भूमी के छोटे स्वदेशी उद्योगों को खतम कर दिया और विदेशी वस्तुओं का बोल वाला पूरे जापान में बढ़ता ही चला गया तब जापान में करांती हुई और उस करांती की शुरुवात 1858 से हुई 1858 में मेजी नाम का एक व्यक्ति जापान में निकला जैसे हमारे देश में इस समय हम परमपुझिणी स्वामी जी को देखते हैं भारत सौाबिमान के नितरत्तु के रूप में सिनापति के रूप में ऐसे ही जापान में एक व्यक्ति का उदे हुआ उसका नाम था मेजी 1858 में उसने जापान को संगठित करना शुरू किया और जापान के लोगों को ये एक विचार उसने देना शुरू किया कि जापान की गरीबी, जापान की भुखमरी, जापान की बेरोजगारी, जापान की आर्थिक मारमारी ये जितनी खराबी जापान में आई है ये विदेशियों के जापान में आने से शुरू हुई है इन विदेशियों के जापान में आने से पहले का जापान बहुत अच्छा जापान था जैसे भारत में अंग्रेजों के आने के पहले का भारत बहुत अच्छा भारत था वैसे ही विदेशियों के जापान में प्रवेश करने के पहले का जापान बहुत अच्छा, बहुत सुंदर, बहुत समरुदशाली, स्वावलंबी, स्वदेशी जापान था मेजी की इन बातों को जापान के लोगों ने सुना धीरे-धीरे लोगों में एक विचार पनपने लगा तो लोग पूछने लगे कि आखिर हमारी इस विदेशी गुलामी से हमको मुक्ति कैसे मिलेगी तो वो जो मेजी नाम का नेता था जापान का जो बाद में जापान का राजा बना, साशक बना, एक तरह से राश्च उपती बना उसने लोगों को समझाना शुरू किया कि बहुत आसान काम है जापान को अगर इन उदेश्यों की ताकत से आजाद कराना है तो इन विदेशियों की बिकने वाली जो वस्तुएं जापान में हैं, सबसे पहले इनका वहिशकार करो, ताकि इन विदेशियों को आर्थिक मदद हमारे देश से जो मिल रही है, वो बंद हो जाए, और जब इन विदेशियों को जापान से मिलने वाली आर्थिक मदद बंद हो जाएगी तो इन विदेशियों का जापान में रहने का दूसरा कोई लालच नहीं है वो यहां से छोड़कर अपने आप चले जाएंगे इनको आर्थिक ताकत जो हम दे रहे हैं वही इनको जापान में टिकाए हुए हैं लोगों की समझ में ये स्वधेशी की बात आ गई और जापान में एक जबरजस्व शदेशी अंदोलन शुरू हो गया परिणाम क्या हुआ जापान के नागरिकों ने अमरीकी वस्तूँं का बहिश्कार करना शुरू किया जापान के नागरिकों ने हॉलेंड की डच वस्तूओं का वहिशकार करना शुरू किया जापानी नागरिकों ने फ्रांसी सी वस्तूओं का वहिशकार करना शुरू किया उसी समय क्या हुआ कि जब ये जापानी लोग विदेशी वस्तूओं का वहिशकार कर रहे थे तो अमेरिका में फ आजाद हो जाएंगे, हमारी गुलामी से बाहर चले जाएंगे, फिर हमारे लिए इतना बड़ा बाजार जो जापान का है ये निकल जाएगा तो हमें कुछ करना चाहिए तो इन सब देशों ने मिलकर जापान को ढराना शुरू किया, धमकाना इन देशों ने जापान के उपर हमले करना शुरू किया, ये चार-पांच देशों की सेना मिलकर जापान के उपर चड़ बैथी और मेजी और मेजी के सहियोगियों को दबोचना इन्होंने शुरू किया, और इस तरह से संघर्ष की इस्तिती जापान में बनना शुरू हो गई एक समय ऐसा आया कि जापान में स्वदेशी आंदोलन के जो समर्थक लोग थे और एक समय ऐसा आया कि ये स्वदेशी आंदोलन के सहियोगी लोग जो थे ये विदेशियों की सेना के सामने सैनिक युद्ध में हारने लगे सैनिक युद्ध में ये हारने क्यों लगे क्योंकि जापान के पास उस समय इतनी ताकतवर सेना नहीं थी जितनी ताकतवर सेना इन पांच देशों की थी आप सोचिए पांच देश एक तरफ और जापान अकेला एक तरफ पांचों विदेशियों ने ये तैय कर लिया था कि अगर हम सैनिक रूप से हार गए और मानलो इन विदेशियों का कबज़ा हमारे उपर फिर से हो गया तो भी हम अपने जीवन में इन विदेशियों की तो कोई वस्तु का उप्योग नहीं करेंगे भले ही हमें भूखे मर जाना पड़े या बिना उस वस्तु के रह जाना पड़े आपको सुनकर बहुत हैरानी होगी बहुत आश्चर होगा कि जापान के लोगों ने उस जमाने में अपने हाँ खाने पीने की वस्तु हैं जो बहुत कम पैदा होती थी विदेशों से लेना बंद कर दिया अमरीका से आया हुआ संत्रा अमरीका से आया हुआ सेब जापान के लोगों ने खाना बंद कर दिया विदेशों से आये हुए चावल और चीनी को जापानियों ने पूरा बहिशकार करना शुरू कर दिया एक एक वस्तुओं का पूरे देश में बहिशकार होता गया और धीरे धीरे जापान के लोगों ने सैनिक युद में हारने के बाद भी स्वदेशी के युद में जीतना शुरू कर दिया एक बहुत रोचक बात में आपको बताना चाहता हूं कि जब ये स्वदेशी आंदोलन जापान में चल रहा था तब उसमें जो स्वदेशी का अभियान चलाने वाले लोग थे इन लोगों ने मिलकर एक फैसला किया कि जैसे बड़े-बड़े अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस और ये हॉलेंड देशों की कमपनियां आकर जापान में व्यापार कर रही है और जापान की अर्थवेवस्था पर कबजा कर रही है तो क्यों नहीं जापान के लोग मिलकर जापान की छोटी-छोटी या बड़ी-बड़ी स्वदेशी कमपनियां बनाएं और उनको आगे बढ़ाएं ताकि वो कमपनियां विदेशी कमपनियों से टक्कर ले सकें और जापान में जिन सामनों की जरूरत है उस सामन का उत्पादन करके लोगों को दे सकें तो सबसे पहली जो जापान की स्वदेशी कमपनिय बनी जो स्वदेशी आंदोलन के गर्व में से पैदा हुई उसका नाम है मिट्सू विशी आपने मिटसु विशी का नाम सुना होगा ये जापान की सबसे बड़ी कमपनियों में एक है और जापान की ये सबसे बड़ी स्वदेशी कमपनियों में एक है जैसे हम भारत में बात करते हैं ना टाटा सबसे बड़ी स्वदेशी कमपनियों में एक है वैसे जापान में मिटसु विशी सबसे बड़ी स्वदेशी कमपनियों में एक है ये मिटसु विशी कमपनी का जन्म हुआ स्वदेशी आंदोलन मैंसे जब जापान के लोगों ने ये तै किया कि कोई विदेशी माल हम नहीं खरी देंगे भले ही हमारे देश में वो माल ना बने तो हमें हमारा ही बनाया हुआ सामन इस्तेमाल करना है उसके लिए मिटसुविशी कमपनी को इन्हों ने बनाया फिर जापानी लोगों ने देखिए क्या किया मिटसुविशी कमपनी में जापानी लोगों की भरती हुई अब उनको टेकनॉलजी सीखनी थी उनको तकनीकी सीखनी थी क्योंकि जापान में उस जमाने में बहुत अच्छी तकनीकी नहीं हुआ करती थी तो ये मिटसुविशी कंपनी के इंजिनियर जो हुआ करते थे इनको विदेश में पढ़ने के लिए भेजा जाता था सबसे जादा ये जाते थे पढ़ने के लिए जर्मनी में जर्मनी में जाकर ये मिटसुविशी कंपनी के इंजिनियर तैयार होते थे पढ़कर वापस आते थे और जापान के लोगों के लिए टेकनोलजी बनाते थे इनका तरीका क्या था? जर्मनी में गए, वहां मशीनों को देखा, मशीनों को खोला, खोलने के बाद फिर वापस बन किया, फिर खोला, फिर बन किया इतने में मशीन बनाना सीख लेते थे और वापस आकर वैसी की वैसी ही मशीन बना देते थे जो जर्मनी में उन्होंने खोल कर देखी होती थी इस तरह से जापान में मशीनरी का निर्मान शुरू हुआ इस तरह से उन्होंने तक्निकी का अपने देश में बढ़ावा देना शुरू किया तकड़ी की जैसे जैसे बढ़ती गई वैसे वैसे मिटसुबिशी कमपनी के नीचे काम करने वाली छोटी कमपनियों की संख्या बढ़ती गई एक समय ऐसा आया, कि मिटसुविशी एक बड़ी कमपणी, उसके नीचे छोटी छोटी सैकड़ों सैकड़ों छोटी छोटी दूसरी कमपणिया, फिर इसी तरह से जापान में याशिका निकला, फिर और कमपणिया निकली, फिर धीरे धीरे फैलता गया, और एक समय जापान में ऐसा आया कि अमरीका और ब्रिटेन और हॉलेंड और फ्रांस और रूस इन पाँचो देशों की कमपनिया जो जापान में पैदा करती थी उससे बहतर सामान जापानी कमपनियों ने बनाना और सस्ती कीमत में बनाना शुरू कर दिया और इन कमपनियों को जापन के बाजार में जापनियों ने बुरी तरह से पीट दिया और उसके बाद ये सारी की सारी कमपनिया एक एक करके जापन से निकलती गई और धीरे धीरे जापन जो है बहतर होता चला गया और जापान आज सारी दुनिया के सामने जो खड़ा है ये स्वदेशी आंदोलन में से पैदा हुआ जापान है आज का जो जापान है ये सारी दुनिया के लिए आश्यरी का विशय है हैरानी का विशय है सारी दुनिया के लोग कहते हैं कि जापान के लोगों ने तकनी की सीखी लेकिन वो जापानी भाशा में सीखी वो जर्मनी गए थोड़े लोगों ने जर्मन सीखकर तकनी की सीखी उसको वापस लाकर जापनी भाशा में भाशांतर किया और उसके बाद हजारों लाखों करोडों लोगों को सिखा दिया और इसमें से जापान बढ़ गया और इसमें से जापान निकल गया फिर दीरे दीरे इन विदेशियों के प्रभाव को जापान ने अपनी शक्ती से जो आर्थिक शक्ती थी कम किया और आज जापान सारी दुनिया में स्वदेशी स्वावलंबी देश के नाम पर खड़ा हुआ है एक जमाने का जापान जो पूरी तरह से विदेशी ताकतों के नीचे दबा हुआ था आज पूरी ताकत से विदेशियों के सामने सीना ठोक कर खड़ा हुआ है अभी तो ये हरानी होती है सारी दुनिया के व्यापारियों को अर्थ व्यवस्था चलाने वाले जो नेता होते हैं उनको कि जापान ने मात्रद 1858 से 2009 के बीच में इतनी तेजी से तरक्की की आपको मालू है जापान की जनसंख्या भारत के कई राजियों की जनसंख्या से कम है जापान की जो कुल जनसंख्या है वो भारत में उत्तर प्रदेश की जनसंख्या से कम है उत्तर प्रदेश जो है जनसंख्या में जापान से बड़ा है और छेतरफल में देखा जाए तो भी उत्तर प्रदेश जापान से बड़ा है जापान का छेतरफल भारत के एक राज उत्तर प्रदेश से कम है जापान की जनसंक्या भारत के एक राज उत्तर प्रदेश से कम है लेकिन जापान अभी आर्थिक ताकत में सारी दुनिया में अमरीका को टक्कर दे रहा है और अमेरिका की बड़ी बड़ी कमपनियों को जापानी कमपनियों ने खरीद लिया है और अमेरिका की अर्थ व्यवस्था पर बहुत बड़े पैमाने पर जापान का कबजा हो गया अभी उनके हाँ आप सुनके हैरान हो जाएंगे जमीन अच्छी नहीं है मैंने कहा ना जापान टापूओं का देश है जमीन अच्छी नहीं है बीच बीच में जमीन है बाकी समुद्र है दलदली जमीन है खाने के लिए कोई बहुत अच्छा पैदा नहीं हो सकता सिवाए चावल के दूसरी बहुत खेती कोई हो नहीं पाती वहां पर और चावल भी जो जापान में पैदा होता है वो कोदो किस्म का चावल होता है हमारे ये पहाड में उत्राखंड में एक कोदो नाम का चावल होता है आसाम में भी होता है उदर और उत्तर पूर्वी दूसरे राज्यों में भी कोदो होता है कोदो के अलावा दूसरा कोई चावल पैदा नहीं होता जापान में कोदो से ज़्यादा बहतरीन क्वालिटी का चावल दुनिया के कई दूसरे देशों में पैदा होता है किसी भी जापानी को आप पूछेंगे इस समय कि आप कोदो चावल खाते हैं हाँ खाते हैं क्वालिटी में तो बहुत अच्छा नहीं है हाँ बहुत अच्छा नहीं है लेकिन फिर क्यों खाते हैं किसी भी जापानी से बात करिए वो बोलेगा कि हाँ हम कोदो चावल खाते हैं हमारा चावल क्वालिटी में उतना अच्छा नहीं है दुनिया के कई देशों के पास हमसे भी जादा अच्छी क्वालिटी का चावल है जैसे भारत में बास्मती पैदा होता है वो दुनिया में सबसे अच्छी क्वालिटी का माना जाता है तो उन जापानियों से आप पूछेंगे भारत से बास्मती चावल खरीद के क्यों नहीं खाते इसी तरह से जापान में अच्छे फल पैदा नहीं होते है तो दुनिया के दूसरे देशों में बहुत अच्छे फल पैदा होते है तो जापानियों से पूछे दूसरे देशों से खरीद कर फल क्यों नहीं खाते है आपको मालूम है जापान में चरागहा नहीं है गाए बेल भैस पाल नहीं सकते क्योंकि चरागा जादा नहीं है तो दूद की व्यवस्था नहीं है तो जापानी लोग चाए भी पीते हैं न तो बिना दूद की पीते हैं तो जापानियों से अगर हम ये पूछें कि दूसरे देशों से दूद क्यों नहीं खरीद लेते अपनी चाय में डालने के लिए तो वो सारे जापानी एक ही एक जवाब देते हैं कि कोई चीज हमारे देश में कम क्वालिटी की है कोई चीज हमारे देश में घटिया क्वालिटी की है या कोई थी चीज हमारे देश में सबसे रदी क्वालिटी की है फिर भी हम उसी का इस्तेमाल करते है क्योंकि वो स्वदेशी है ये जो स्वदेशी की भावना है ये किसी देश को बनाती है और बहुत आगे बढ़ाती है जापान के बारे में एक आखरी और महत्वपून बात कहना चाहता हूँ जब ये क्रांती शुरू हुई जापान में सन 1858 में उस समय जापान में पूंजी की बहुत कमी थी पैसा नहीं था उनके पास कैपिटल नहीं था उनके पास आप जानते हैं कोई भी उद्योग बनाना हो और किसी भी उद्योग को चलाना हो तो चार चीज़ें उसमें चाहिए एक तो चाहिए पूंजी जिसको हम कैपिटल इन्वेस्टमेंट कहते हैं दूसरा चाहिए श्रम माने जो हमारे मजदूर हैं तीसरा चाहिए हमें संसाधन जिसको हम अंग्रेजी में रौ मिटीरियल कहते हैं कच्चा माल कहते हैं और चौती चाहिए हमारे देश की वातावरन कानून और व्यवस्था की अनकूलता ये चार चीज़ें एक साथ हो तब कहा जाता है कि किसी देश में उद्योक का विकास होता है अब जापान की कम नसीबी देखिए कि जापान ने जब ये करांती शुरू की स्वदेशी करांती और उन्होंने विदेशियों के कबजे से अपने देश को आजाद कराने की महीम चलाई उस समय जापान में कुछ नहीं था उनके पास संसाधन नहीं थे जापान में अगर प्राकरतिक संसाधन आप देखेंगे न तो दो तीन चीजें ही उनके देश में हैं जो पैदा होती है एक तो कोईला पैदा होता है भरपूर मात्रा में जापान में कोईला पैदा होता है जो प्रकर्ती ने उनको दिया है ईश्वर ने उनको दिया है दूसरा जापान में बहुत बड़े पैमाने पे सिल्क का उत्पादन होता है हजारों वर्षों से होता है तो सिल्क और कोईले को छोड़कर 1858 में तो जापान के पास कुछ उत्पादन भी नहीं था दो ही चीज़ें होती थी या तो कोईला होता था या तो सिल्क उनके पास होता था दूसरे रौ मिटीरियल उनके पास नहीं थे पूजी उनके पास नहीं थी तो पूजी नहीं थे, रौ मिटीरियल नहीं थे और विदेशियों की गुलामी में पूरा देश था तो कानून और नयाएं और सारी व्यवस्थाएं उनके अनकूल नहीं थी जापानियों के पास एक ही चीज थी जब भी किसी जापानी अर्थशास्त्री को आप ये पूछेंगे कि 1858 की आपकी करांती सफल कैसे हुई आपके पास तो कुछ नहीं था ना पूजी थी, ना संसादन थे, ना रिसोर्सिस थे आपके पास ना अनकूल वातावरन था, ना कानून व्यवस्था आपके हाथ में थी फिर भी जापान को आपने ऐसा बना लिया तो वो सारे के सारे अर्थशास्त्री समाज शास्त्री जापान के एक ही जवाब देते हैं हमारे पास कुछ नहीं था लेकिन हमारे पास आत्म विश्वास था हमारे पास सेल्फ कॉन्फिडेंस था कि हम हमारे देश को आजाद कराएंगे विदेशियों से और एक दिन दुनिया का सर्वस्रेश्ट देश बनाएंगे बस इसी आत्म विश्वास ने हमको सब कुछ दे दिया हमारे पास कुछ नहीं था आप सोचिए कितनी बड़ी बात है जिस देश के पास कुछ नहो प्राकरतिक संसादन नहो कुछ नहो वो देश आत्म विश्वास के सहारे अपनी ताकत के सहारे कितनी दूरी चलता है और कहां पर आकर खड़ा होता है एक छोटा सा उधारन देके ये खतम करूँगा फिर दूसरे देश की कहानी सुनाऊँगा जापान में जब ये मिट्सु विशी कंपनी बनी तो कंपनी के सामने भी यही संकट था पूजी नहीं है कंपनी का फॉर्मेशन तो हो गया कई आत्मश्वासी जापानियों ने मिलके कंपनी तो बना ली लेकिन पूजी कहां से लाएं कंपनी चलाने के लिए तो जापान के जो कंपनी में काम करने वाले करमचारी थे ना इन्होंने एक संकल्प लिया कि हम कहीं से बाहर से भीक मांगेंगे नहीं किसी से उधार लेंगे नहीं किसी से कर्ज लेंगे नहीं और फिर भी हम इस कंपनी को आगे लेके जाएंगे और चलाएंगे तो इन लोगोंने पता है रास्ता क्या निकाला इन्होंने रास्ता ये निकाला कि पूझी तो पैदा हो सकती है अगर अतिरिक्तर श्रम हमारे पास हो ये अर्थशास्तर का एक सिद्धानत है कि अगर सर्प्लस लेवर आपके पास है तो सर्प्लस लेवर से आप पूजी को पैदा कर सकते हैं तो जापानी जो कारीगर होते थे जापानी जो मजदूर होते थे उन्होंने कमपनी में काम करना शुरू किया तो पता हैं उनको एक दिन में 6 घंटे का काम करना पड़ता था उन्होंने का हम 12 घंटे काम करेंगे और तनका उतनी ही लेंगे पगार उतनी ही लेंगे वेतन उतना ही लेंगे 6 घंटे का वेतन लेंगे बारे घंटे काम करेंगे आप सोच रहे हैं? छे घंटे का वेतन लेंगे बारे घंटे काम करेंगे चार पाँच घंटे का वेतन लेंगे बारे घंटे काम करेंगे माने अत्रिक्तर श्रम करेंगे और सारे जापान के मजदूरों ने पूरे देश के छोटे छोटे बड़े बड़े कारखानों में इस उद्देश से काम करना शुरू किया कि हमारे देश के पास पूजी नहीं है, हमें पूजी पैदा करनी है, विदेशों से हमें हाथ फैला के भीक मांगनी नहीं है, कर्ज किसी से लेना नहीं है, हम अपने श्र 16 गंटे काम किया करते थे तंखा और वेतन सिर्फ 6 गंटे का लिया करते थे इसमें से पूंजी पैदा हुई और ध्यान रखिएगा ये काम जापान के मजदूरों से किसी ने जबरजस्ती नहीं कराया अपनी स्वयम प्रेरना से और भावना से उन्हों ने ये काम किया जापान का नेता आप सोचिये कितना तेजस्वी रहा होगा कितना चमतकारी रहा होगा जिसका नाम मैजी मैंने आपकों सामने लिया जिसने जापान के लोगों में इतनी भावना भर दी कि दूसरों से भीक मांगने से अच्छा है हम जादा मेहनत करके पूजी बना है तो 6 गंटे का वेतन लेके 12 गंटे, 14 गंटे, 16 गंटे काम किया और इसमें से मिच्सुबिशी कंपनी ने पूजी पैदा की और उस पूजी को फिर उन्होंने गुनात्मक रूप से मल्टिप्लाई किया और धीरे धीरे जापान आज दुनिया में सबसे ज़्यादा तरल पूजी वाला देश बन गया अभी जारी दुनिया के अर्थशास्त्री ये कहते हैं कि अमेरिका के बाद दुनिया में किसी देश के पास सबसे ज़्यादा तरल पूजी है जिसको लिक्विडिटी कहते हैं वो जापान के पास ही है और अमेरिका की बड़ी बड़ी बैंकें जापान के कबजे में हैं अमेरिका की बड़ी बड़ी financial company अमेरिका में जापान के कबजे में है और इस समय अमेरिका की हालत तो बहुत खराब हो चुकी है अगर आपको एक वाकिमे में कहूं कि अमेरिका के departmental stores पर चीन का कबजा है और अमेरिका की financial जो backbone है जो उनकी रिल की हड़ी है वैतिक और आर्थ रूप से उस पर पूरी तरह से जापान का कबजा है तो ऐसा जब स्वदेशी आंदोलन किसी देश में चलता है तो कहां से कहां किसी देश को ले जाता है आज जापानियों को गर्व है इस बात पर कि वो Japanese भाशा में काम करते हैं सारी सिक्षा Japanese में होती है जापान की संस्कृती को एक इंच भी उन्होंने नहीं छोड़ा है जापानी संस्कृती में आपको दो तीन उधारन देता हूँ ज्यादा पवित ज्यादा है जमी पर उन्होंने अपनी संस्कृती को नहीं छोड़ा है जापानी संस्कृती में माना ये जाता है कि लकडी के बरतनों में खाना सबसे पवित्र होता है आप जानते हैं भारत में भी सादू सन्यासी लकडी के पात्रों में ही भोजन करते हैं जापान की संस्कृती में ये है कि लक पतियों के घरों में लकडी का कटोरा मिलेगा लकडी का गिलास मिलेगा लकडी की चमच मिलेगी और घर में खाना बनाने के लिए जो थोड़े बहुत उपकरन लगते हैं वो भी सारे लकडी के ही मिलेंगे। आपको बहुत तेज गुसा होकर वो सकता है गाली में भी आपसे बात करें और वो कहेगा कि हम ये सब कर सकते हैं लेकिन हम करते नहीं हैं क्योंकि हमारी संस्कृती में इसकी इजाजत नहीं हैं। ना भाशा छोड़ा ना उन्होंने अपना पहनावा छोड़ा ना उन्होंने स्वदेशी पन छोड़ा ना उन्होंने देश भक्ती छोड़ी अपनी सब कुछ उनके यहां खून में रगरग में बसा हुआ है। कारण उसका एक है कि जापान के विद्यारतियों को बच्पन से जो सिक्षा दी जाती है उसमें ये सबसे महत पूर पाठ है जो सिखाया जाता है जापानी होना क्या है? जापानी भाशा का महत तो क्या है? जापानी संस्कृती का महत तो क्या है? जापानी सब्वेता का महत तो क्या है? ये बच्चे वहाँ पहली कक्षा से सीखते हैं और उनको पहली कक्षा से जब ये सब बातें बार बार सिखाई जाती है तो बड़े होकर उनमे जापान की भावना कूट-कूट कर अपने आप आ जाती है इसलिए वो कभी देश द्रोह नहीं करते और वो कभी अपने देश से गद्दारी नहीं करते जापान में इतना शर्म माना जाता है किसी व्यक्ति के लिए कि अगर उसके उपर भ्रष्टाचार का थोड़ा बहुत कोई मामला खुल जाए तो सामन रूप से आपने अगर अखवार पड़े हों समाचार पत्र पड़े हों तो पता चलता है कि जापान का कोई नेता थोड़े भी भ्रष्टाचार में कहीं लिप्त पाया गया और उसकी बात अखवार में गल्ती से भी छप गई अगले दिन वो आत्म हत्या ही कर लेगा इस से कम पे वो समझोता नहीं करेगा और उनका कहना ये है कि मेरे देश की बदनामी हो उससे बहतर ये है कि मैं खुद देश के लिए मर जाओ कितने प्रधान मंत्री वहाँ आत्मत्या कर चुके हैं बाद में इंक्वाइरी होई कमीशन बिठाए गए तो पता चला वो बात गलत थी लेकिन वो आत्म सम्मान बचाने के लिए आत्मत्या तो करी लेते ऐसा जापान बना स्वदेशी आंदोलन के गर्व में से निकल के जो स्वदेशी आंदोलन वहां 1858 में चला तो मेरा मानना है कि जब जापान जैसा देश जो जनसंक्या में हमसे बहुत छोटा छेतरफल में हमसे बहुत छोटा संसादनों में हमसे बहुत कम सब्विता और संस्कृती में शायद हमसे कम पुराना हमारी सब्विता और संस्कृती तो उनसे कई हजार गुना जादा साल पुरानी है इन सब चीजों में हमसे कम होने पर भी जापान अगर सफल हो सकता है स्वदेशी आंदोलन को चला सकता है अपने देश को स्वाबलंबी और स्वाभिमानी बना सकता है तो भारत देश में भी अपना अभियान जो भारत स्वाभिमान का है ये जरूर सफल होगा क्योंकि हमारे पास तो ताकत में जापान से कई गुना जादा संसादन है और जापान से कई हजार गुना जादा सामुएक रूप से लोगों का आत्म विश्वास हमारे पास है। इसलिए मुझे लगता है कि भारत स्वाविमान का विहान तो जरूर सफल होने वाला है। अगर आप पूछेंगे कि ये स्पैनिश लोगों ने अमेरिका में जब लूट पाट की तो कितने लोगों को मारा होगा। बिटिश लोगों ने जब अमेरिका में लूट पाट की तो कितने लोगों को मारा होगा। तो अमेरिका के इतिहासकार बताते हैं कि लगबग 11 करोड अमरीकी मूल नागरिकों को इस्पैनिश और बिटिश लोगों ने खतम कर दिया, मार डाला, हमेशा के लिए मौत की नीद में सुला दिया। 11 करोड आप सोच सकते हैं 11 करोड की जन संख्या को हमेशा के लिए मार डाला। ये इतनी हत्या, इतनी हिंसा, इतनी बरबर ता इस्पैनिश और बिटिश लोगों ने अमेरिका में की। तो काफी समय तक इस्पैन का गुलाम था अमेरिका, बाद में ब्रिटेन का गुलाम हो गया अमेरिका, और ब्रिटेन ने जब कबजा कर लिया अमेरिका पर, तो अमेरिका में ब्रिटेन की एकी नीती थी, लूट लूट कर सारा धन इकठा करो और ब्रिटेन में लेके जाओ तो बिटेन की सरकार जब चलती थी अमेरिका में तो ये अमेरिका के नागरिकों के ऊपर जब चाहे तब टैक्स बढ़ाती रहती थी एक बार ऐसा हुआ सन 1765 में ब्रिटिश गवर्मेंट ने ब्रिटिश सरकार ने अमेरिका के नागरिकों पर बहुत ज़्यादा टैक्स बढ़ा दिया आप जानते हैं जैसे भारत में अंग्रेज टेक्स लेते थे ब्रिटिश गवर्मेंट टेक्स लेती थी वैसे ही अमेरिका के लोगों पर भी ब्रिटिश गवर्मेंट ने ब्रिटिश सरकार ने टेक्स लेना शुरू कर दिया और बहुत अधिक मात्रा में टैक्स लगा दिये परिणाम क्या हुआ अमरी की लोग परेशान हो गए परेशानी क्या होती है जब नागरिकों पर टैक्स ज़्यादा लगाए जाते हैं तो सबसे पहला दिश्परिणाम आता है कि नागरिक गरीब होना शुरू हो जाते है सरकार तो अमीर होती जाती है सरकार को तो पैसा मिलता जाता है टैक्स से लोग गरीब होते जाते हैं तो अमेरिका में गरीब ही आना शुरू हो गई फिर अमेरिका के किसानों पर जबरजस्ती टैक्स लगाए गए फिर अमेरिका के किसानों में गरीबी आना शुरू हो गई फिर मजदूर और किसान जब दोनों गरीब होने लगे तो अमेरिका के जो उद्योग चलते थे उन पर टैक्स लगाना शुरू कर दिया और उद्योगों की हालत धीरे धीरे खराब होने लगी तो अमेरिका के लोगों में भयंकर असंतोष पैदा हुआ असंतोष दो तरह का था एक तो अंग्रेज सरकार उनके उपर जुल्म करती है जादती करती है, अत्याचार करती है दूसरा उनके सारे धन और संपती को टैक्स के रूप में लूट लूट कर लंडन लेके जाते हैं तो अमेरिका में एक व्यक्ती निकला उस व्यक्ती का नाम था जॉर्ज वाशिंगटन उस जॉर्ज वाशिंगटन नाम के व्यक्ती ने अमरीका में घूम घूम कर लोगों को ये समझाना शुरू किया कि देखो पहले स्पैनिश लोगों ने हमको गुलाम बनाया और उन्होंने हमको लूटा लगबग 300 साल तक अब इन अंग्रेजों ने हमको गुलाम बना रखा है और ये लूट लूट कर सारा धन इंग्लेंड में लेके जा रहे हैं हम गरीब होते जा रहे हैं हमारे किसान गरीब होते जा रहे हैं हमारे उद्योग धीरे धीरे बंद हो रहे हैं क्योंकि हमारे उद्योगों पर ज़्यादा टैक्स लगा दिये हैं अंग्रेजों ने तो अब हम कितने दिन तक ये बरदाश्ट करेंगे कितने दिन हम इसको चलते रहने देंगे कभी न कभी तो हमें आजादी पानी होगी इन अंग्रेजों को अपने देश से भगाना होगा ये विचार लेकर जॉर्ज वाशिंगटन नाम का एक व्यक्ति निकला गाओं गाओं घूमा अमेरिका में उस जमाने में तेरे राज्य हुआ करते थे एक वरजीनिया होता था एक मेरिलेंड हुआ करता था ऐसे तेरे राज्य हुआ करते थे ये पूरे राज्यों में घूमा घूम घूम कर उसने संगठन खड़ा किया संगटन खड़ा करके ताकत उसके हाथ में आई और जैसे ही उसके हाथ में ताकत आई मने संगटन की ताकत खड़ी हुई उसने ऐलान कर दिया और 1775 के साल में जॉर्ज वाशिंगटन ने ऐलान कर दिया कि अब हम अंग्रेजों की गुलामी में नहीं रहेंगे और अपने देश को हम आजाद कराके ही रहेंगे उसने एक डिकलेरेशन किया और उस डिकलेरेशन पर पूरी अमरीकियों की महर लगी अमरीकियों ने उसको समर्थन दिया और उसका वो घोशना था वो ये कि आज से हम अमेरिका मने उत्तरी अमेरिका अंग्रेजों की गुलामी से अपने को आजाद घोशित करते हैं और जहां जहां अंग्रेजों की सेना है और जहां जहां अंग्रेजों के प्रतिस्थान है इन सब को या तो हम बंद कराएंगे या इन अंग्रेजों को अपने देश में से मार कर भगाएंगे तो 1776 से 4 जुलाई को उसने गोशना कर दी, जोर्ज वाशिंग अटन ने, और अमरीका के लोगों ने उसको समर्थन दिया, उसके बाद 1776 चार जुलाई से 1 अक्टूबर 1781 तक अमेरिका में भयंकर घमासान चला, बहुत घमासान चला, भयंकर युद्ध हुआ, एक तरफ अम होंगे और इतिहास के विद्यारती रहे होंगे, तो अंतराश्री इतिहास में एक बड़ी घटना बताई जाती है, बोस्टन टी पार्टी, वो बोस्टन टी पार्टी क्या थी, बोस्टन नाम का एक शहर है, वहाँ पर अमरीकियों ने अंग्रेजों की एक बहुत बड़ी चावनी हुआ करती थी, उसमें आग लगा दी थी, और अंग्रेजी सेना के सेनिकों को मार डाला था, अमरीकी लोगों ने, और अमरीकी साधारन लोगों ने ये काम किया था, और उसके बाद फिर वहाँ से ये सारा युद्ध फैलता चला गया, और सत्रों से इक्यासी तक आते, सारे अंग्रेजों का नामों निशान अमरीकियों ने मिटा दिया, और एक तरह से अमरीका पूरी तरह से अंग्रेजों की गुलामी से आज़ाद हो गया, जब अमरीका आज़ाद हुआ अंग्रेजों की गुलामी से, तो सबसे पहला काम उन्हों ने जो अपने देश में किया वो ये कि अंग्रेजों की वस्तूओं का संपूर बहिशकार और अमरीकी वस्तूओं का संपूर रूप से स्वीकार आपको सुनकर हैरानी होगी जब 1776 में ये आंदोलन चल रहा था अमेरिका में आजादी का आंदोलन उसका मूल सिधान्त था स्वदेशी मूल भाव ना थी स्वदेशी अमरीकियों को ये संकल्प कराया जाता था जॉर्ज वाशिंगटन खुद बड़ी बड़ी सभाएं करता था और सभा में हाथ उठाकर सबसे संकल्प कराता था कि हम संकल्प करते हैं कि आज से अंग्रेजी वस्तूओं का संपूर बहिशकार करेंगे क्य क्योंकि हमें अमेरिका की आजादी चाहिए और लोग हाथ उठाके समर्थन करते थे आपको सुनके एक ताज्यूब होगा हैरानी भी होगी अमेरिका बहुत ठंडा देश है वहाँ पे सर्दी बहुत पड़ती है और 1776 में अमेरिका की हालत इतनी खराब थी कि अमेरिका में एक भी बड़ी स्वदेशी कपड़ा बनाने की मिल नहीं थी उनको कपड़े चाहिए क्योंकि ठंड से शरीर को बचाना है और गरम कपड़े चाहिए क्योंकि सर्दी बहुत जादा है तो गरम कपड़े जादा तर इंग्लेंड से बनकर आते थे और गरम कपड़े जादा त की अगर अमरी की ना मिलें तो पहनेंगे नहीं, बले ठिटुर ठिटुर कर ठंड से मर जाएंगे, इतनी भावना उन्में पैदा हो, हजारों अमरी की ठंड से ठ्टुर कर मर गये सढ़कों पर, क्योंकि उनके शरीर पर गरम कपड़े नहीं थे, क्योंकि उन्होंने संकल्प था कि अंग्रेजी कमपनियों के कपड़े पहनेंगे नहीं खरीदेंगे नहीं तो अंग्रेजी कमपनियों के जो स्टोर्स खुले हुए थे अमेरिका में धीरे धीरे सब बंद हो गए लंका शायर और मांचेस्टर की जो मिलें चला करती थी जो अमेरिका में कपड़ों की सप अवलंबी देश के रूप में खड़ा है इस अमेरिका की कहानी स्वदेशी आंदोलन में से निकली हुई एक कहानी है जिसने अपने को आजाद कराया विदेशी गुलामी से और आर्थिक परतंतरता से इस अमेरिका की कहानी को पढ़ते समय जानते समय सुनते समय बहुत रोमा कि किस तरह से देश के लोगों में एक भावना प्रवल हो जाती है एक व्यक्ति कोई निकलता है वो एक विचार देता है उस विचार में इतनी ताकत हो जाती है कि लाखों करोणों लोग उस विचार के अनुयाई हो जाते हैं और उस विचार के लिए अपने सारे शरीर के पुछना भी मुश्किल है लेकिन इनी अमरीकी लोगों के पुर्खों ने पूर्वजों ने 3776 में ठंड से ठिटुर कर मरना पसंद किया था लेकिन अंग्रेजी गरम कपड़े पहनना मंजूर उन्होंने नहीं किया था मतलब इस पूरी कहानी में से भी एक बाती निकलती है कि जब देश के लोग संकल्प कर लेते हैं और आत्म विश्वास उनमें आ जाता है तो बड़ी से बड़ी लड़ाई वो जीत लेते हैं और बड़े से बड़े ब्यवस्था परिवर्तन के आंदोलों को वो सफल बना देत हैं इसी तरह एक देश है फ्रांस उसमें भी ऐसी ही एक क्रांती हो चुकी है 1788 में फ्रांस में अचानक से क्या हुआ बर्फ बहुत पढ़ गई पाला बहुत पढ़ गया तो फसल बरबाद हो गई आप जानते हैं ये फ्रांस ब्रिटेन जर्मनी जैसे देश हैं ये बहुत ठंडे देश हैं साल में 6-8 महीने यहां बरफ पढ़ती रहती है और बहुत भेंकर बरफ पढ़ती रहती है और कभी कभी बरफ जादा लंबी चल जाए तो उनके खेतों में सब कुछ खतम हो जाता है फसल बरफ में दब जाती है उत्पादन कुछ नहीं हो पाता एक बार ऐ कि यहां आर्थिक रूप से परेशानियां शुरू हो गई दूसरी एक बात और हुई कि फ्रांस ने 1776 से 1781 के बीच की जो क्रांती चली थी अमेरिका में इस क्रांती में फ्रांस ने अमेरिका की बहुत मदद की थी अमेरिका से मतलब जॉर्ज वाशिंगटन की बहुत अमेरिका का उसको मदद की जरूरत थी तो फ्रांस ने उसको मदद की थी क्योंकि फ्रांस हमेशा अंग्रेजों के खिलाफ रहा है ब्रिटेन के खिलाफ रहा है तो ब्रिटेन का कब जा था अमेरिका पे तो ब्रिटेन के खिलाफ फ्रांस ने मदद की थी इनकी अमरीकियों की स्वदेशी अंदुलन में तो फ्रांस का बहुत सारा पैसा अमरीका में चला गया था अचानक से 1788 में अकाल की पाले की स्थिती आ गई तो खेतों में सब बरबाद हो गई फसल कुछ बचा नहीं तो फ्रांस का उस समय जो राजा था उसका नाम था लूई एल यू आई लूई लूई सोलवा उसका नाम था लूई 16 उसको कहा करते थे तो उसको समझ में नहीं आया क्या किया जाए आर्थिक रूप से देश कमजोर हो गया था क्योंकि अमेरिका को बहुत मदद की थी इन्होंने पैसे से और यदर खेती पूरी बरबाद हो गई चौपट हो गई तो लूई ने एक रास्ता निकाला और वो थोड़ा भारी पड़ गया रास्ता ये निकाला कि उद्योगों के ऊपर टैक्स लगा दो अब जादा पैसे और लाने के लिए क्योंकि खेती में से कुछ मिलेगी नहीं आमंदनी और काफी पैसा अमेरिका में खर्चो चुका है तो उद्योगों पर उसने ज़्यादा टैक्स लगा दिये उद्योगों ने क्या किया कि वो टैक्स जनता पर ट्रांसफर कर दिये आप जानते हैं किसी भी उद्योगपती पर टैक्स लगाया जाए तो उद्योगपती टैक्स होड़ी देता है वो तो नागरिक है जो उसका माल खरीदता वो टैक्स देता है आप उद्योगों पर जितने टैक्स बढ़ाते हैं अंत में वो सारे टैक्स जो है न जन्ता को देना पड़ता है तो लूई 16 राजा ने फ्रांस में टैक्स तो उद्योगों पे लगाया लेकिन उद्योग पतियों ने वो सारे टैक्स जन्ता के ऊपर ट्रांसफर कर दिया नतीजा ये हुआ कि वस्तुएं बहुत महंगी हो गई और महंगाई फ्रांस में बहुत तो गरीबी और तेजी से बढ़ेगी वो ऐसे समझ लीजे कि कल तक कोई वस्तुआपको दस रुपए में मिला करती थी अब वही वस्तुआपको 50 रुपए में मिलने लगी तो आपकी जेप से 40 रुपए अधिक जाने लगे जिस वस्तुख के लिए माने हाप 40 रुपए से गरीब होना शुरू हो गए उस वस्तू के लिए तो जैसे ही महंगाई बढ़ी तो गरीबी बढ़ी और गरीबी महंगाई बढ़ने से फ्रांस में असंतोष बढ़ा और वो असंतोष दीरे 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 बढ़ता गया और लुई सोलमे राजा के खिलाफ ये सारा असंतोष इकठा हो गया और इस असंतोष ने एक संगठन का निर्मान कर दिया और उस संगठन में कुछ नेता निकले और उन नेताओं ने सारे देश में घूम घूम कर ये कहा कि ये जो लुई सोलमा राजा है इसकी गलत नीतियों के कारण इसकी गलत व्यवस्था के कारण इसके गलत कानुनों के कारण फ्रांस का ये हाल हुआ है गरीबी बढ़ी है, महंगाई बढ़ी है बेरोजगारी बढ़ी है इसने अगर अर्थ व्यवस्था को ठीक तरह से समाला होता ठीक तरह से चलाया होता तो शायद ये दिन न देखना पड़ता दीरे दीरे ये विद्रो बढ़ा विद्रो इतना जादा संगवी बूत हो गया कि क्रांती हो गई पूरे फ्रांस में और 1788 में क्या हुआ लुई सोलवे राजा का तक्ता पलट हो गया तक्ता पलट होने के बाद उसको गिरफतार कर लिया और साधरन लोगों ने मिलकर उसका सिर काट दिया राजा को मार दिया राजा को मार दिया जब लोगों ने फिर लोगों ने मिलके एक संकल्प लिया कि आगे भविश में हम किसको राजा बनाएंगे तो लोगों ने का कि एक आदमी को अब राजा नहीं बनाएंगे अब हम हमारे देश में प्रजातंत्र लाएंगे तो प्रजातंत्र की बात उस अंदोलन से शुरू हुई पहले राजा होता था एक और वो राजा कैसे होता था राजा का बेटा राजा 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 ऐसे करके ये लूई खांदान का साशन सेकड़ों साल से चल रहा था लुई पहला लुई दूसरा लुई तीसरा लुई चौथा फिर लुई पंद्रवा लुई सोलवा ऐसे करके बाप बेटा बाप बेटा इस तरह से परंपरा में था तो फ्रांसी सी लोगों ने का कि ये बाप बेटे राजा होते रहते हैं एक ही खानदान का साशन पूरे देश में चलता रहता है दूसरों को किसी को मौका नहीं मिलता अब हम हमारे साशन पद्धती को बदलेंगे तो लूई सोलवे की हत्या होने के बाद फ्रांसी सी लोगों ने तैय किया कि हम प्रजातंत्र लाएंगे और जनता के द्वारा राजा को चुनवाएंगे जनता सीधे राजा को चुनेगी अब तक क्या होता था राजा अपने बेटे को राजा बना देता था जनता का उसमें कोई सहवाग नहीं होता था तो उन्होंने का आप जनता राजा को चुनेगी तो इस तरह से 1788 में इस करांती के बाद फ्रांस में एक तरह से प्रजातंत्र आ गया और जनता ने सीधे प्रधान मंत्री को चुनना शुरू कर दिया जो परंपरा आज तक फ्रांस में कायम है 1788 के बाद फ्रांस में जितने भी प्रधान मंत्री हुए या राश्रुपती हुए वो सब सीधे जनता के द्वारा चुने गए हैं वो राजाओं के बेटे राजा इसलिए राजा नहीं बन गए दूसरा फिर उन्होंने तै कि हमारे देश में जब राजा साही रही फ्रांस में तो जो राजा के नस्दीक लोग थे उनको तो सारी सुख सुविदाएं मिल जाती थी जो आम आदमी था उनके लिए कोई सुविदा नहीं थी सिख्षा की व्यवस्था नहीं थी आपको सुनकर हिरानी होगी 1788 तक फ्रांस में साधारन बच्चों को पढ़ाने के लिए कोई स्कूल नहीं था 1788 तक फ्रांस में जो भी स्कूल चलते थे वो राजा के बच्चों के लिए होते थे या राजा के काम करने वाले अधिकारियों के बच्चों के स्कूल होते थे तो लोगों ने का कि सिक्षा सब को मिलनी चाहिए जैसे अभी थोड़ी देर पहले परमपुजनी स्वामी जी आप कहते थे क्या गरीब क्या अमीर सब को एक जैसी सिक्षा होनी चाहिए ये बात 1788 में फ्रांस में शुरू हुई कि सिक्षा सभी को मिलनी चाहिए और सिक्षा का अधिकार सभी के लिए होना चाहिए इसी तरह चिकित्सा सब को मिलनी चाहिए और चिकित्सा का अधिकार सभी को होना चाहिए सभी बरावर हैं आपस में और सबका अधिकार समान होना चाहिए एक equality की बात वहां से निकली और सब भाई-भाई हैं आपस में equality, fraternity और ये हमारी जो प्रजातंत्र के मूलियों की बात होती है न ये सब 1788 में फ्रांस की करांती से शुरू हुए और फ्रांसी से लोगों ने इन सम मूलियों पर आधारित अपने हाँ प्रजातंत्र की स्थापना कर ली और पूरा देश एक पुराने राज़ाशाही पद्दती में जो घिसट रहा था या सड रहा था या व्यवस्ताओं में भष्टाचार पैदा हो गया था उसको उन्होंने खतम कर लिया एक रोचक बात और बताता हूँ फ्रां का जो मुद्दा था मेंगाई था गरीवी था बुकमरी था बेकारी था ये तो था ही ब्रश्टाचार सबसे ज्यदा था उस समय फ्रांस में सबसे ज्यादा करफ्षन की बात होती थी लोग यह कहते थे कि हमारे देश के विकास के लिए राजा का जितना बज़ट बनता है और हम जितना पैसा राजा को टैक्स में देते हैं, उसमें अंतर बहुत है, माने टैक्स में बहुत जादा देते हैं, और लोगों के विकास के लिए बहुत कम खर्च होता है, बाकी पैसा कहा जाता है, तो राजा खा जाता है, या उसकी अधिकारी खा जाते हैं, यहां से बात शुरू हुई थी ब्रश्टा चार की और उस ब्रश्टा चार की बात के आगे बढ़ते बढ़ते गरीबी, भुकमरी, बेकारी, महंगाई ये सब जुड़ता गया और इन सब ने मिलकर एक साथ फ्रांस में क्रांती पैदा कर दी और जिस फ्रांस में एक जमाने में कहा जाता था कि लुई के साशन को हटाना भगवान से टक्कर लेने जैसा है ऐसा फ्रांसीजी लोग कहा करते थे लुई के साशन को समाप्त करना भगवान की गद्दी को उलटने जैसा है माने लुई को भगवान मानते थे वहां के लोग राजा को भगवान का मानते थे, देवदूत मानते थे तो एक जमाने में जिस फ्रांस में राजा को हिलाना, राजा को हटाना, उसकी गद्धी उलटना, उसकी सत्ता पलटना, एकदम असंभव माना जाता था उसी फ्रांस में थोड़े सा प्रयास कुछ लोगों ने किया और एक दिन फ्रांस उस राजा की गुलामी से और उस बेवसी वाली व्यवस्था से आदाद हो गया ब्रश्टाचार, गरीबी, भुकमरी, बेरोजगारी सब कुछ उन्होंने अपने देश में से बड़े पैमाने पर समाप्त करा लिया और आज फ्रांस दुनिया में बहुत गर्व से कहने वाला ये देश है कि फ्रांस की सिक्षा व्यवस्था सब के लिए समान है फ्रांस की चिकित्सा व्यवस्था सब के लिए समान है सरकार के धन से चिकित्सा चलती है सरकार के धन से सिक्षा होती है चिकित्सा और सिक्षा पर जितना पैसा फ्रांस कर्च करता है शायदी दुनिया का कोई दूसरा देश करता होगा और फ्रांस के आज के निराजनेता ये कहते हैं कि ये करना हमारी मजबूरी है क्योंकि 1788 की करांती ने इतना डर बिठा रखा है नेताओं के मन में कि अगर ये नहीं करेंगे तो आज के नेताओं का भी वही हाल होगा जो लूई सोल्वे का हाल फ्रांस में हुआ इसलिए फ्रांस के नेता डरते रहते हैं गबराते रहते हैं और सही रास्ते पर चलते रहते हैं आज फ्रांस में ऐसा माहूल है कि थोड़ा भी ब्रष्टाचार थोड़ा भी करप्शन का मामला किसी एक प्रधान मंतरी के खिलाफ या राश्रपती के खिलाफ आ जाए तुरं जाना था कि रूस में भी बहुत बुरा हल हो गया था उन्नी सो सत्रे के आसपास रूस में क्या हुआ वैसे तो आप सभी जानते हैं अगर थोड़ा भी इतियासा आप पढ़ते होंगे उन्नी सो चौदे में प्रथम विश्युद हुआ था दुनिया में इस प्रथम इस विश्युद में रूस की आर्थिक रूप से बड़ी भारी नुकसान हो गया कि बहुत नुकसान हो गया रूस का पैसा बहुत जादा डूप गया युद में रूस के कारखाने काफी हद तक बंद हो गए युद के कारण युद में अर्थ व्यवस्था पूरी तरह से त इसलिए भारत को तो ये अंदाजा सबसे जादा है कि जब भी युद्ध होता है अर्थ व्यवस्था पूरी तरह से डामा डोल हो जाती है। उसको चापना शुरू कर दिया और अंदादंद मुद्रा उसने चापी तो इंफलेशन बढ़ गया। अंदोलन का जो नेता हुआ करते थे उनका नाम था लेनिन। लेनिन ने एक पार्टी बनाई थी एक संगठन बनाया था। वो संगठन बाद में पार्टी बन गया। उसी का नाम कम्यूनिस्ट पार्टी रखा गया। तो पहले ये कम्यूनिस्ट औरगनाईजेशन था। बाद में कम्यूनिस्ट पार्टी बन गया। तो लेनिन ने संगठन बनाया। और सारे देश में लेनिन ने घूम घूम कर ये बताना शुरू किया कि निकोलेस जार की गलत व्यवस्था के कारण, गलत नीतियों के कारण रूस पराजित हो गया युद्ध में और उस समय युद्ध में जर्मनी की जीत हुई थी जर्मनी एक तरह से विजई रहा था तो रूस पराजित हो गया रुशियन लोगों के दिल में ये बात बहुत चुपती थी कि हम हार कैसे गए हमारी पराजे कैसे हो गए जबकि निकोलेस जार ने सबसे मजबूत सेना बनाई हुई थी और लोगों से सबसे ज़्यादा टैक्स लेकर वो सेना पर खर्च किया करता था लेकिन फिर भी पराजे हुई तो रूस के लोगों को ये बात हजम नहीं हुई कि उनका देश पराजित हो गया उनका देश हार गया तो धीरे धीरे मन में वो बात बैठने लगी और लेनिन ने संगठन खड़ा कर दिया पराजे की बात लोगों के मन में थी उसके बाद महगाई बढ़ गई गरीबी, बुकमरी, बेकारी बढ़ गई और भरष्टाचार अपने चरम पर पहुँच गया चरम पर कैसे पहुँच गया जब अर्थव्यवस्था तूटती है न और ऐसा लगता है कि देश डूबने जा रहा है तो जो उचे पदों पर बैठे हुए लोग होते हैं वो अपने बचाओ के लिए, अपनी सुरक्षा के लिए जादा से जादा बटोरना शुरू कर देते हैं तो निकोलस जार के जो नजदी की लोग हुआ करते थे उन्होंने जादा से जादा पैसा बटोरना शुरू किया एकठा करना शुरू किया उसमें ब्रष्टाचार बढ़ता गया कि रूस के खेतों में किसान जो मेहनत करके उत्पादन करते थे अचानक से वहाँ जादा बर्फ पढ़ने के कारण 1917, 1916, 1915 उन दिनों में उत्पादन भी घटता गया और खेती से आने वाली आमंदनी भी लगातार कम होती गई इन सब परिस्तितिओं ने मिला कर करांती को वहां जनम दिया और लेनिन के नेतरतों में जो कम्यूनिस्ट ऑर्गनाईजेशन बना जो पार्टी बाद में बन गया उन्होंने जार के साशन को उखाड़कर फेक दिया जार को गदी से उतार दिया निकोलस जार को गदी से उतार दिया बाद में उसके उपर मुकद्मा चलाए गया और उसको फासी दे के मार डाला और उसके बाद कम्यूनिस्ट पार्टी ने वहाँ पर राज समालना शुरू किया तो कमिनिस्टों ने जो राज समाला वहां, रूस में, तो वहां पर कई व्यवस्थाइं उन्होंने बदल दी, एक व्यवस्था उन्होंने ये बदली, कि कभी भी भविश में इंफलेशन ना बढ़े, महगाई ना बढ़े, तो अर्थ व्यवस्था को एक नए सिरे से उन्हो उन्हें ढाला फिर उसके बाद गरीबी भुकमरी जादा ना हो लोगों के पास जमीने हो हर आदमी के पास उत्पादन करने के लिए थोड़ी जमीन हो तो भूमी के स्वामित्तु की व्यवस्ता उन्होंने बदल डाली ऐसे करके पूरे तंत्र को बदल दिया जार के जमाने मे ऐसा होता था कि मात्र एक प्रतिशत लोगों के हाथ में रूस की पूरी जमीन थी मात्र एक प्रतिशत लोग पूरी जमीन पे कबजा करके बैठे हुए थे आप सोचो देश रूस जो है ना दुनिया में सबसे बड़ा देश है अगर आप भूगोल देखेंगे दुनिया के सबसे बड़ा देश है जिसको हम थोड़े दिन पहले तक सोवियत संग कहते रहे United States Russia जिसको बताते रहे वो दुनिया में छेतरफल के हिसाब से सबसे बड़ा देश है सबसे ज़ादा जमीन उनके पास है और दुनिया की सबसे कम जनसंख्या वहां रहती है तो जमीने बहुत हैं तो निकोलस जार के जमाने में क्या हुआ था कि सारी जमीने एकठी होकर एक प्रतिशत लोगों के हाथ में आ गई थी तो ये लेनिन नहीं मुद्दा बनाया था कि सारी जमीने एक प्रतिशत लोगों के हाथ में और 99 प्रतिशत लोग वहां भूमी ही नहें, लेंडलेस हैं, तो ये 99 प्रतिशत लोगों को एकठा किया जाए और इनको संगठित करके क्रांती की शुरूआत की जाए, तो वहां से उनके हां क्रांती की शुरूआत हुई और वो संगठन मजबूत होता ही गया, और एक दिन च पूरी प्रतियोगता लगा दी और रूस को ऐसा उन्होंने तै कर लिया था कि अमेरिका से किसी भी मामले में पीछे नहीं रहना चाहिए अमेरिका पूंजी वादी तरीके से विक्सित होने वाला देश था इन्होंने सामी वादी तरीके से देश को विक्सित करना शुरू किय और काफी हद तक उस देश को उन्होंने आगे बढ़ा लिया बाद में क्या हुआ 1970 के दशक में रूस में फिर गड़बडी हो गई कि ये कम्यूनिस पार्टी की मदद से जो शाशन व्यवस्था आई थी इस शाशन व्यवस्था में क्या हुआ था नौकर शाही पूरी तरह से हावी हो गई जिसको हम ब्यूरोक्रेसी कहते हैं भारत में वो नौकर शाही पूरी तरह से हावी हो गई और नौकर शाही ने फिर ब्रष्टा चार की सारी हदें तोड़ दी और फिर उस नौकरशाई के खिलाफ फिर से बगावत हुई रूस में और उस बगावत में रूस जो है ना खंड खंड तूट गया एक जमाने में दुनिया का सबसे बड़ा भॉगॉलिक देश हुआ करता था अब एक एक छोटे छोटे हिस्से में तूट गया है रूस अलग हो गया बाईलोरशिया अलग हो गया तजाकिस्तान अलग हो गया किर्गिस्तान अलग हो गया ऐसे छोटे छोटे बहुत सारे टुकड़े हो गए ध्यान इस बात को देना है कि 1977 में जब revolution हुआ करांती हुआ तो ब्रष्टाचार बड़ा मुद्दा था और 1970 के बाद जो counter revolution शुरू हुआ रूस में जिसकी परनिती 1996 में हुई तो भी ब्रष्टाचार वहाँ सबसे बड़ा मुद्दा था माने अगर हम देखें जादातर देशों में करांतियां हुई है तो वहाँ की व्यवस्थाओं में भ्रष्टाचार जब चरम पर पहुँचा है तो लोगों ने उसका प्रतिकार किया है और करांती वहाँ पर हो गई एक और कहानी सुनाता हूँ चीन नाम का एक देश है हमारा पडोसी देश है ये चीन देश भी एक लंबे समय तक अंग्रेजों का गुलाम रहा है आपको एक बात पुरानी शायद याद है कि भारत में जब अंग्रेज आए तो अंग्रेज चीन में भी गए थे और ये अंग्रेज इस इंडिया कंपनी का सबसे पहला काम ये था भारत में अफीम होती थी और अफीम भारत में बहुत साल से होती है ये यहाँ पर आयुरवेद की ओशदी के लिए उपयोग में की जाने वाली खेती है भारत में हजारों साल से आयुरवेद में अफीम का तो अंग्रेजों ने भारत की अफीम चीन के लोगों को पिला पिला कर चीन को गुलाम बना लिया इतनी शातिर कौम है ये अंग्रेजों की इसकी कल्पना कोई नहीं कर सकता चीन को गुलाम बनाने की ताकत इन में बंदूक की नहीं थी बंदूग से ये चीन को गुलाम नहीं बना सकते थे क्योंकि चीन की ताकत अंग्रेजों से कई गुनी बड़ी थी बहुतिक रूप से ये अंग्रेज चीन को गुलाम नहीं बना सकते थे सैनिक रूप से अंग्रेज चीन को गुलाम नहीं बना सकते थे चीन अंग्रेजों से बहुत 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 बढ़ा देश है कई-कई गुना जादा आबादी है कई-कई गुने जादा संसादन है तो अंग्रेजों ने देखा कि ना सैनिक रूप से चीन को जीता जा सकता है ना बहुतिक रूप से इनको गुलाम बनाय जा सकता है ना इनके उपर हम सीधे राज्य कायम कर सकते हैं तो अंग्रेजों ने एक नया रास्ता निकाला कि चीनी नौजवानों को अफीम पिलाओ नशे का शिकार बनाओ और पूरे देश के उपर कबजा कर लो आपको सुनकर हैरानी होगी पचास साल अंग्रेजों ने चीनी लोगों को अफीम पिलाओ पिलाओ के ही गुलाम बना लिया और पूरा चीन अफीम का शिकार हो गया बाद में चीन में कुछ नेता निकले और उनको ये बात समझ में आई कि हम तो इन अंग्रेजों के गुलाम हो गई अफीम के चकर में व्यसन के चकर में तब चीन में एक आंदोलन शुरू हुआ जो व्यसन मुक्ती का आंदोलन बना नशा मुक्ती का आंदोलन बना तो व्यसन मुक्ती के आंदोलन में से नशामुक्ति के अंदोलन में से एक नया चीन निकला उन्होंने पहले तो अंग्रेजों को मार के भगाया अपने देश में से अपने देश के पूरे इलाके को स्वतंतर कराया और इसी स्वतंतरता में काफी लडाईया हुई अंग्रेजों की चीनी लोगों के साथ उसमें अंग्रेजों को बहुत नुकसान हुआ चीनी लोगों को जादा नुकसान नहीं हुआ अंत में अंग्रेज हारे और वहां से भागे अंग्रेजों को भगाने का अंदोलन जब चीन में चला तो वहाँ भी स्वदेशी आंदोलन ही मूल आधार में था और स्वदेशी की बात को लेकर चीनी लोगों ने यही संकल्प लिया था कि जिन अंग्रेजों से अपने देश को आजाद कराना है उन अंग्रेजों की कोई वस्तु नहीं खरीदनी है उन अंग्रेजों की कोई वस्तू का उपयोग नहीं करना है तो पूरे चीन में स्वदेशी आंदोलन चला अंग्रेजों का बहिशकार हुआ अंग्रेजी भाशा का बहिशकार हुआ अंग्रेजी वस्तूों का बहिशकार हुआ अंग्रेजी पहनावे का बहिशकार हुआ अंग्रेजी भोजन का बहिशकार उन्होंने किया अंग्रेजी नामों का बहिशकार किया अंग्रेजी भवन जो बना दिये थे अंग्रेजों ने उनको तोड़ दिया पूरी तरह से एक एक हीट उसकी निकाल दी उन्होंने इस तरह से पूरे चीन को उन्होंने अंग्रेजों की दास्ता और गुलामी से आजाद करा है बाद में थोड़े समय के लिए चीन में थोड़ा बिखराव आ गया था कुछ अंग्रेज समर्थक नेताओं का चीन पर कबजा हो गया था फिर उन अंग्रेज समर्थक नेताओं को हटाने के लिए चीन में एक दूसरी करांती हुई जो माउजे दौं के नेतरत्तु में हुई और 1949 में वो सफल हुई और एक अक्टूबर 1949 को चीन उस करांती में सफल होके अपने आपको गनराज घोशित किया तब से चीन सारी दुनिया के सामने एक स्वदेशी और स्वावलंबी देश के रूप में आगे बढ़ा है चीन ने जो सबसे अच्छा काम अपने देश में किया इस आंदोलन में से उन्होंने ये देख लिया कि अंग्रेजों के रास्ते पर चल कर अंग्रेजों की व्यवस्थाओं को उप्योग करके अंग्रेजी कानूनों को उप्योग करके अपने देश को आगे नहीं बढ़ाया जा सकता तो उन्होंने सारे अंग्रेजी कानून और अंग्रेजी व्यवस्थाओं को हटा दिया अंग्रेजों ने चीन में सेंट्रलाइजेशन कर दिया था उद्योगों में चीन की सरकार ने उसका उल्टा कर दिया डिसेंट्रलाइजेशन कर दिया उद्योगों में उन्होंने कहा कि अंग्रेज बड़े उद्योग लगाते थे चीन की सरकार ने कहा हम छोटे छोटे हजारों उद्योग लगाएंगे एक बड़ी मोटर कार आप बनाते हैं एक ही कार खाने में चीन की सरकार ने उसका उल्टा कर दिया उस मोटर कार का एक एक पुरजा हजारों कार खाने में बनेगा और फिर किसी एक कार खाने में जाके उसकी असेंबली होगी उन्होंने ऐसी अंग्रेजों से बिलकुल उल्टी नीथी बनाई उसमें से चीन निकलाया छोटे छोटे उद्योग लगे गाउं गाउं उद्योग लगे और उसमें से चीन बढ़ता चला गया फिर चीन की सरकार ने ये तै किया कि अंग्रेजों के जमाने में चीन में टैक्स बहुत हो गया था चीन की सरकार ने का कि टैक्स हम कम से कम करेंगे और जो उद्द्योग उत्पादन करेंगे उनको टैक्स में जादा से जादा छूट देंगे तो आज चीन की नीती है कि चीन में अगर कोई उद्द्योग उत्पादन करता है तो सरकार उसको कम से कम टैक्स लगाती है और जो व्यक्ति उत्पादन करके निर्यात करता है सरकार उसको टेक्स तो लगाती ही नहीं है उल्टा उसको मदद करती है सबसिडी के रूप में उसको वो एक्सपोर्ट सबसिडी कहते है और अरबों डॉलर की एक्सपोर्ट सबसिडी वो अपने उद्योगों को देते हैं परिणाम क्या होता है कि चीन में बनने वाली 10 रुपई की चीज दुनिया के बाजारों में 5 रुपई में बिक जाती है क्योंकि 10 रुपई की वस्तू पर 5 रुपई वहां की सरकार सबसिडी में दे देती है तो उन्होंने उद्योगों के लिए अपनी नीतियां बनाईी सबसिडी एक्सपोर्ट में दी उत्पादन पर कर सबसे कम लिया चीन में बिजली दुनिया की सबसे सस्ती बिजली है भारत में हम एक यूनिट बिजली इस्तेमाल करते हैं तो उसका हमको बाजार में 3,5-4 रुपई देना पड़ता है उद्योगों को तो 6-7 रुपई देना पड़ता है चीन में यही एक यूनिट बिजली 90 पैसे में उद्योगों को मिल जाती है सस्ती बिजली, सस्ता पानी, सस्ती सडकें, लोगों के उपर टैक्स कम से कम व्यापार और उद्योगों को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा निर्यात वाले उद्योगों को और ज़्यादा बढ़ावा और खेती और किसानी करने वालों को तो सबसे ज़्यादा बढ़ावा इस तरह से चीन बढ़ता गया और आज सारी दुनिया के बाजारों में ज़्यादा से ज़्यादा सामान आपको मिलेगा तो चीन का माल मिलेगा अमेरिका के बाजार में जाओ तो चीनी माल है ब्रिटेन के बाजारों में जाओ तो चीनी माल दिखाई देगा भारत के बाजारों में देख लो दुकाने भरी पड़ी हैं चीनी सामानों से चीनी खिलोने हैं चीनी अगरबतियां, चीनी मोमबतियां, चीनी गणेश जी आ गए हमारे देश में, चीनी लक्षमी जी आ गई, अभी थोड़े दिन पहले दीपावली आके गई है, दीपावली पर चीन से बनाए हुए लक्षमी गणेश आकर भारत में बिग गई, और अभी थोड़े दिन दीपावली के पहले कुछ और त्योहर आये एक राखी का त्योहर आया रक्षाबंदन का मैं हैरान हो गया हरिद्वार जैसे छोटे शहर में चीन की बनाई हुई राखी बिग गई चीन की राखियां बिग जाती है चीन की लक्षमी गणेशी बिग जाते है चीन के बनाई हुए बच्चों के खिलोने आकर इतने बिक रहे हैं कि भारत के सारे खिलोना बनाने वाले उद्योग बरबाद हो रहे हैं तो चीन की हर वस्तु इतनी सस्ती चीन की घड़ियां आकर दिल्ली के बजार में बिकती हैं किलो के हिसाब से घड़ी ले लो एक किलो दो किलो, पांच किलो तराजू में तौल के देता है एक किलो घड़ी 40 रुपई की दो किलो घड़ी 80, 100 रुपई की चांदनी चौक में आप जाएए दिल्ली में चीन की घड़ियां किलो के हिसाब से मिलती है इतनी सस्ती सस्ती चीज़ है सब लोग एकी सवाल पूछते हैं कि चीन का माल इतना सस्ता क्यों है कारण उसके तीन है चीन की सरकार अपने उद्योगों को स्वदेशी नीती के हिसाब से आगे बढ़ाती है और स्वदेशी नीती उनकी क्या है कि जो चीन का उद्योग सामान बनाएगा और उसको दूसरे देश में बेचने के लिए जाएगा तो सामान के बनाने का जितना खर्चा आएगा सरकार दे देगी वो ये उनकी नीती है टैक्स तो लेना नहीं है पैसे जो खर्चो रहें वो भी सरकार दे देगी और बिजली चाहिए तो सबसे सस्ती बिजली मैंने बगा नब्बे पैसे यूनिट की बिजली है चीन में हम बिजली इस्तेमाल करते हैं उद्योगों में 6-7 रुपई यूनिट की है उनकी अनब्बे पैसे यूनिट की है पानी उद्योगों के लिए सबसे सस्ता सडकें फोकट में बना के सरकार दे देती है उद्योगों के लिए और चीन में कोई उद्योग लगाना हो और चलाना हो और कोई स्वदेशी व्यक्ति उस काम को करे तो एक महीने के अंदर सारी व्यवस्थाइं सरकार करके दे देगी, सड़क बना देगी, बिजली के तार डल जाएंगे, लाइने खिच जाएंगी, पानी पहुंच जाएगा, एक डेड़ महीने में आप अच्छे से इंडस्री शुरू करिए, और आप एक्सपोर्ट करने देश के रूप में खड़ा है, मैं आपको एक ही बात कहता हूँ, कि 1949 में चीन भुकमरी का शिकार था, भूके मरने वाले लोगों का देश था, और आज सारी दुनिया को भोजन करा दे, इतना अनाच चीन में पैदा हो रहा है, सारी दुनिया के बाजारों को अपने सामनों से पाड़ दे, इतना उत्पादन उनके देश में हो रहा है, तो चीन का इतिहास पढ़ें, या जापान का, फ्रांस का इतिहास पढ़ें, या अमेरिका का, इन सब देशों के इतिहासों में एक बात समान दिखाई देती है, वो ये, कि जब जब इन देशों ने स्वदेशी अंदोलन चलाया और जब-जब स्वधिय्षी पन अर्थ विवस्था में अपनाया, इन देशों में quiz्रों में करांतियां हुई और quiz्रों सफल हुई और सफल होकर उन सभी देशों को इन quiz्रों की मदद से दुनिया का सर्वसरिष्ट देश उन्ह zucchini ने बना दिया पचास साल पहले का जापन पचास साल पहले का चीन डेर सौ साल पहले का फ्रांस या दो सौड़धी साल पहले का अमेरिका किसी को विष्वास नहीं होता कि इतनी जल्दी तरक्य करके इतना उपर आ जाएगा लेकिन ये सब देश तरक्की करके उपर आए तो उसके पीछे स्वदेशी का सिध्धान्त स्वदेशी का अंदोलन स्वदेशी की भावना आत्म विश्वास आत्म सम्मान को बनाई रखने की मन में जिजी विशा इन सम मुल्यों ने मिलकर उनके देश को आगे बढ़ाया अब मैं आखिर में भारत की बात करना चाहता हू कि ये सारे देश अगर सफल हो सकते है स्वदेशी का सिध्धान्त अपना कर तो भारत सफल क्यों नहीं हो सकता स्वदेशी का सिध्धान्त अपना कर सीधी सी बात है अगर जापन सफल हो सकता है फ्रांस सफल हो सकता है अमेरिका सफल हो सकता है चीन सफल हो सकता है रूस सफल हो सकता है तो भारत भी हो सकता है इसलिए मुझे लगता है कि भारत स्वाभिमान का ये पूरा का पूरा अभियान जो भारतियता और स्वदेशी को आधार बना कर चल रहा है जिसके मूल सिद्धानतों में भारतियता और स्वदेशी पन है ये भारत स्वाविमान का अभियान भी पूरी तरह से सफल होगा इस देश में दूसरी बात जो मुझे लगती है भारत स्वाविमान के सफल होने के लिए वो ये कि इन पाँच देशों में करांतियों का उधारन मैंने आपको दिया ऐसे सत्तर देश हैं दुनिया में जहां करांतियां हुई हैं पिछले हजार वर्षों में इन सभी देशों में करांतियां तबी हुई हैं जब भषटाचार चरम पर पहुँच गया है भारत में भी इस समय भषटाचार अपने चरम पर पहुँचा हुआ है इसलिए मुझे पूरा विश्वास है कि भारत स्वाविमान की करांती भी सफल होगी हमारे देश में ब्रष्टाचार कितने चरम पर है आप सभी ये बात को याद रखिए हमारे देश में एक पूर प्रधानमंत्री हुआ करते थे श्री राजीव गांदी उन्होंने एक बार लोकसवा में ये कहा कि मैं देश की अर्थव्यवस्था में जब किसी नागरिक से एक रुपई टेक्स का लेता हूँ और बदले में वो एक रुपई विकास के लिए उस नागरिक के पास देता हूँ तो उसके पास मात्र 15 पैसा ही पहुँचता है 85 पैसा तो भष्टा चार और घूस खोरी में ही चला जाता है ये बात श्री राजीव गांदी ने कही थी संसद में बहुत सारे देश के अर्थशास्त्रियों ने उस समय श्री राजीव गांदी को ये कहा था कि आप अतिशयोक्ती कर रहे हैं तो श्री राजीव गांदी ने कहा था कि शायद थोड़े दिनों के बाद लगेगा कि मेरी बात अतिशयोक्ती नहीं है श्री राजीव गांदी अब जीवित नहीं है वो स्वर्गवासी हो चुके हैं हमारे देश की सरकार ने समय समय पर अर्थ व्यवस्था में ब्रश्टा चार को नापने के लिए कई अध्यन करवाए हैं और उन सभी अध्यनों की रिपोर्ट बताती है कि केंद्र सरकार अगर दिल्ली से एक रूपया विकास के लिए नीचे किसी आदमी को बेजती है तो अब तो उसके पास दस पैसा ही पहुँच पाता है नब्बे पैसा तो घूस खोरी और ब्रश्टा चार में ही चला जाता है अब आप सोचिए कि जब देश के विकास के लिए एक रूपया सरकार के द्वारा खर्च किया जाए और उसमें से नब्बे पैसा प्रश्टा चार में चला जाए गूस खोरी में चला जाए इसका मतलब क्या हुआ कि विकास के लिए खर्च होने वाले धन का नब्बे प्रत कि लोट मारी में जा रहा है घुस कोरी मने लूट मारी डखेती सीधे-सीधे । डखेती और लूट खोरी में नब्वे प्रतिशत धन जा रहा है इसका अर्थ क्या हुआ परम पुझनिस स्वामी जी आपको थोड़ी दिर पहले कह रहे थे कि सारे देश के विकास के लिए केंद्र सरकार, राजी सरकार और इस्थानिय सरकार का जो एक साल का बजट है 20 लाख करोड का है अगर इस 20 लाख करोड में से 90 प्रतिशत घूस खोरी और लूट खोरी में जा रहा है और मात्र दस प्रतिशती देश के विकास के काम में आ रहा है तो इसका सीधा सा मतलब है कि साल में बीस लाख करोड में से अठारे लाख करोड रुपए लूटा जा रहा है बरबाद हो रहा है और मात्र दो लाख करोड रुपए ही विकास पे खर्च हो रहा है 115 करोड की जन संक्या में साल में 2 लाख करोड रुपए विकास का कर्च है 18 लाख करोड गूस खोरी और ब्रष्टाचार में जा रहा है इसका माने ब्रष्टाचार भारत में पूरे चरम पर है और आने वाले समय में अगर व्यवस्था को हमने नहीं बदला तो ये ब्रष्टाचार और बढ़ने वाला है इसी ब्रष्टाचार का दुश्परिनाम है कि भारत के नेताओं ने पिछले 63 साल में देश के लोगों के खून पसीने की कमाई के पैसे में से 100 लाख करोड रुपए से जादा लूट कर विदेशी बैंकों में, स्विट्जरलेंड की बैंकों में जमा कर रखा है इसका माने भारत में ब्रष्टाचार अपने चरम पर है अब ध्यान दे देना है कि जब जब दुनिया के जिस देश में ब्रष्टाचार चरम पर हुआ है उसी समय लोगों ने करांती की है तो आज भारत में ब्रष्टाचार पूरे चरम पर है इसलिए मुझे पूरा विश्वास है कि भारत में भी करांती अब होगी और व्यवस्था परिवर्तन होगा भारत का ब्रष्टाचार इतने चरम पर है कि यहां के लोग तो कफन को बेच कर खाने की तैयारी में बैठे हैं इतने भयंकर ब्रश्टाचार वाले भारत में क्यों नहीं करांती सफल होगी मुझे तो लगता है कि जरूर सफल होगी इसलिए भारत स्वाविमान के अभयान का मूल जो उद्देश है और मूल सिद्धान्त है ब्रश्टाचार की समापती हमारा उद्देश है सिद्धान्त स्वादेशी और भारती अताका है मुझे लगता है कि जरूर यहां भी करांती सफल होगी और एक बात मुझे जो ध्यान में आपके लानी है वो यह कि दुनिया के जिन देशों में भी करांतिया हुई है वो करांतियों के लिए भूमी बनी है जब वहां गरीबी बहुत बड़ी हो भुकमरी बहुत बड़ी हो बेरोजगारी बहुत बड़ी हो महंगाई बहुत बड़ी हो भारत में भी आप देखो गरीबी कितनी भायंकर है 115 करोड भारतवासियों में 84 करोड भारतवासी इतने गरीब हो कि दिन में 20 रुपए भी खर्च करने के लिए उनके पास ना हो हमारी 77 प्रतिशत जनसंख्या भायंकर गरीबी में रह रही हो और क्या गरीबी होगी जब हम आजाद हुए थे तो 4 करोड भारतवासी गरीब माने जाते थे अब आजादी के 63 साल में 84 करोड भारतवासी गरीब हो गए माने आजादी के 63 साल में गरीबी 21 गुनी बढ़ गई बहुत लोग मुझे ये कहते हैं कि राजी भाई गरीवी इसलिए बढ़ गई कि जनसंख्या बहुत बढ़ गई अगर जनसंख्या बढ़ने की बात देखेंगे तो आजादी मिली उस समय हम 33 करोड थे 1947 में अब हम 115 करोड हो गए तो जनसंख्या हमारी साड़े तीन गुनी बढ़ी है तो गरीवी भी साड़े तीन गुनी बढ़नी चाहिए तो चार करोड की गरीवी बारे करोड होनी चाहिए लेकिन गरीवी चार करोड लोगों से बढ़कर 84 करोड तक कैसे पहुँच गई जन संक्या साड़े तीन गुनी बढ़ी गरीबी 21 गुनी बढ़ गई इसका एक ही उद्देश एक ही का जवाब है वो ये कि जन संक्या बले साड़े तीन गुनी बढ़ी हो लेकिन आजादी के 63 साल में इस देश की लूट 21 गुना बढ़ गई है घूस खोरी ब्रश्टा चार 21 गुना बढ़ गया है जिसके कारण ये गरीबी इस देश में बढ़ गई है तो गरीबी इस देश में है जो करांती के लिए बहुत बड़ा आधार बनाता है बेरोजगारी इस देश में कितनी भहेंकर है हमारी सरकार ये कहती है कि दो हातों से काम करने वाले भारत में 64 करोड लोग रहते है जिनके दो हातों में दम है काम करने का माने काम करने की उमर जिन लोगों की है ऐसे 64 करोड लोग इस देश में है अंग्रेजी में इसको कहा जा था वरकिंग एज हमारे देश में जिनकी काम करने लाइक उमर है वो 64 करोड है और इन मेंसे सम्मान जनक काम सिर्फ साड़े तीन करोड लोगों को ही मिल पाया है आजा दी के 63 साल जिसको हम कहते हैं सम्मान जनक रोजगार वो सिर्फ भारत में साड़े तीन करोड लोगों को है 64 करोड लोगों में से 3.5 करोड लोगों को ही सम्मान जनक काम है बाकी के लोगों को तो सम्मान जनक काम ही नहीं है इस तेश में और ये 3.5 करोड लोग कौन है बैंकों में काम करने वाले बीमा कमपनियों में काम करने वाले सेना में काम करने वाले बायू से ना में, नो से ना में, जल से ना में, थल से ना में, सरकार के पबलिक सेक्टर में, राज सरकार में, कुल मिलाकर सरकारी इस तर पर काम करने वाले साड़े तीन करोड है, बाकी के लोगों के रोजगार की कोई व्यवस्था नहीं है, किसी को साल में तीन महीने काम मिल किसी को साल में दो महीने काम मिलता है, किसी को ठेला चलाना है, किसी को रहडी लगानी है, किसी को सड़क के फुटपात पर बैठ कर अपना माल बेचना है, वो भी शांती से नहीं बेच सकता, पुलिस वाले आते हैं, डंडा मार के कभी भी भाग जाते हैं, पुलिस वाले आते पैसे बसूल के कभी भी चले जाते हैं तो सड़क पर ठेली लगाने वाले रेहडी लगाने वालों को भी कोई सरकार इस देश में संबान जनक काम नहीं दे पाती है किसानों का हाल इतना खराब है आपने परमपुजनी स्वामी जी के मुकस सुना मातर 40% खेत को ही पानी मिल पाया है 60% खेती बिना पानी के है भगवान ने पानी दे दिया तो खेती हो जाएगी बारिश समय पर हो गई तो खेती हो जाएगी बारिश नहीं होई तो खेती नहीं हो पाएगी इतना बुरा हाल खेतों का है बहुत दर्दनाक बात में आपसे कहना चाहता हूँ कि भारत की 60 प्रतिशत खेती पानी के बिना है भगवान के भरोसे है प्रकरती के भरोसे है अगर बारिश हो जाए तो ठीक है नहीं बारिश हो पाए तो गाउं से लोग उजड़ना शुरू हो जाते हैं और सरकार के आंकड बसना शुरू हो जाती है क्योंकि गाउं में बारिश नहीं होई ठीक से खेत में कुछ पैदा होगा नहीं रोटी तो खानी है पेट की आग तो बुझानी है तो लोग शहर में जाते हैं मुंबई में जाते हैं धारावी में रहना शुरू करते हैं बैंगलोर में जाते हैं दिल्ली में जाते हैं जोंपड़ पट्टियों में रहना शुरू करते हैं और बहुत दुख से कहना पड़ता है कि मुंबई, दिल्ली, मदरास, हैदराबाद, सिकंदराबाद जैसे बड़े शहरों में 65% आबादी जुगी जौंपड़ियों में रहती है और उन जुगी जौंपड़ियों में रहती है जहां दस बाई, दस फिट की एक छोटी सी खोली होती है उसमें आठ दस आदमी भेड़ बकरी की तरह से रहते हैं कीचड होता है, नाली होती है, कुत्ते होते हैं, बद्बूदार इस्थती होती है मैं तो धारवी की जौंपड़ पट्टियों में इतनी बार गया हूँ आप अगर जाएं तो नाक पर रूमाल रखे बिना एक मिनट वहां खड़े नहीं हो सकते आप कल्पना करिये कि लोग वहां सालों साल अपनी जिंदगी गुजार देते हैं क्योंकि गाउं से पूरी तरह से बेघर होकर उजड़ कर वो शहर में आये हैं क्योंकि गाउं में रोजगार की कोई व्यवस्था नहीं है, क्योंकि गाउं में खेतों को पानी नहीं है गाउं में रोजगार का कोई सादन नहीं बन पाया सरकार की नीतियां ऐसी नहीं है जो गाउं में रोजगार का बढ़ावा कर सके तो गाउं उजड़ रहे हैं और शहरों में आकर जोंपड़ पट्टियों की संख्याएं बढ़ रही है रहने वाले लोगों की दुर्दशा वहां पर है तो ऐसी नीतियां जब इस देश में चल रही हो और इतनी खराब हालत हो तो क्यों नहीं करांती होनी चाहिए इस देश में क्यों नहीं बगावत होनी चाहिए इस देश में क्यों नहीं ब्यवस्था बदलने की बात होनी चाहिए क्यों नहीं कानून बदलने की बात होनी चाहिए और सबसे बड़ी बात महंगाई दिन दूनी रात चोगनी महंगाई बढ़ रही है आप सब माताई बेन अपना घर चलाती है घर का बजट बनाना कितना मुश्किल हो गया है 1992 के पहले 5000 रुपई महीने में घर चलता था अब 10-15000 रुपई महीने में घर चलना मुश्किल हो गया है महगाई भारत में चरम पर पहुँच रही है और सरकार के हाथ पर फूले हुए है बड़े बड़े अर्थशास्त्री ये कह रहे है कि इस महगाई पर लगाम लगाना हमारे बस में नहीं है क्योंकि सरकार ने जो नीतियां बनाई है और जो कानून बनाये है वो महगाई बढ़ाने वाले ही है और महगाई को घटाने वाली नीतियां इनके पास है नहीं कानून है नहीं महेंगाई बड़ी हुई है गरीबी बड़ी हुई है बेकारी बड़ी हुई है मारा मारी इस देश में बड़ी हुई है लोगों की दुर्दशा है किसानों की दुर्दशा है मजदूरों की दुर्दशा है आखिर ऐसा क्या नहीं है इस देश में जो करांती करने के लिए फली भूत हो नहीं सकता मुझे लगता है कि रूस में फ्रांस में या फिर अमरीका में या तो जापान में या तो चीन में जो करांतीयां हुई अगर वहां क्रांती होने के लिए 4-5 कारण थे तो भारत में तो क्रांती होने के लिए 20 कारण है इसलिए यहां भी क्रांती अब होगी और यहां भी व्यवस्था परिवर्तन का काम होगा मुझे इस बात का संपूर विश्वास है और जिस देश में भी क्रांती हुई, कोई एक व्यक्ती ने विचार दिया, कोई एक व्यक्ती ने उस विचार के प्रयास के लिए संगठन बनाया, संगठन बनकर खड़ा हुआ, और लोगों ने पूरी व्यवस्था को बदल दिया, हर एक देश में ये बात दिखाई देती है अपने भारत में भी हमको यही दिखाई देता है परम पुझनी स्वामी राम देवी ने एक विचार हमको दिया कि 15 अगस्त 1947 को तो अंग्रेजों को भगाया लेकिन अब अंग्रेजियत को भगाना बाकी है 15 अगस्त 1947 को अंग्रेजों को भगाया अभी 34,735 अंग्रेजी कानूनों को हटाना बाकी है 15 अगस 1947 को अंग्रेज गए लेकिन अंग्रेजी पुलिस अभी यहां है अंग्रेजी नियाय व्यवस्था है अंग्रेजी कानून व्यवस्था है अंग्रेजी सिक्षा व्यवस्था है यहाँ तो भारत में सब कुछ वही है जो अंग्रेजों का है बस इतना ही है कि पहले गोरे अंग्रेजों के द्वारा वो चलता था आप काले अंग्रेज चला रहे हैं इसलिए भारत में आजादी की लड़ाई जो हुई है वो अधूरी है उसको पूरा करने का काम हमें करना है हमारे देश के क्रांतिवीर भगत सिंग, उधम सिंग, चंदर शेकर, मात्मा गांदी, आश्वा कुला, तांतिया टोपे, जहांसी किरानी, लक्ष्मी वाई, नाना, फड़नवीस ऐसे सात लाग, बत्तीस हजार से ज़्यादा क्रांतिवीरों ने, अंग्रेजों को भगाकर आजदी हमारे हाथ में दी ए, अब हमें क्या करना है, उस आजदी की व्यवस्था को बदल के, स्वधेशी और स्वतंत्र व्यवस्था बनाना है, ये काम हमें करना है, शहीदों ने 1975 में हमारे देश के एक महानायक जैप्रकाश नाराइन ने शुरू किया था लेकिन समय ने साथ नहीं दिया समय से पहले उनकी इम्रत्यु हो गई दोनों किड्निया उनकी फेल हो गई उन्होंने व्यवस्था परिवर्तन का उठाया था संपूर क्रांती की बात उन्होंने की थी और हर व्यवस्था परिवर्तन के आंदोलन में सत्ता परिवर्तन पहला चरण होता है तो माननी ये जेपी जी के नेतरत्तों में व्यवस्था परिवर्तन का आंदोलन शुरू हुआ एक कदम आगे बढ़ा उन्होंने सत्ता बदल दी और ऐसी सत्ता बदल दी जिसके बदलने की किसी को कलपना नहीं थी एक जमाने में कोई ये सोच नहीं सकता था भारत में कि श्रीमती इंद्रा गांदी की सरकार कभी गिर सकती है माननी जेपी जी के नेतरतों में चले आंदोलन ने श्रीमती इंद्रा गांदी की सरकार को गिराया सत्ता को बदल दिया फिर आगे व्यवस्ता बदलने का जो काम था वो अधूरा रह गया क्योंकि जेप्रकाश जी समय से पहले चले गए वो काम बिखर गया मुझे ऐसा लगता है कि माननी जेपी जी का अधूरा काम और 1947 में जो अधूरा काम छूट गया करांतिकारियों से जो पूरा होना चाहिए था भगवान ने वही काम हमारी जोली में डाला है भारत स्वाविमान की जोली में डाला है भारत स्वाविमान इस अदूरे काम को पूरा करेगा और इस काम में पूरी तरह से सफल होगा ऐसा मेरा संपुन विश्वास है और इस विश्वास के होने का एक और कारण है जिसको सत्ता की आकांगशा नहीं, जिसको सिंगहसन की आकांगशा नहीं, जिसको पद की आकांगशा नहीं, ऐसे नित्रत के साथ होने वाला आंदोलन हमेशा सफल होता है, उसको सफल करने की ताकत दुनिया में किसी में कभी नहीं रही है, तो अपना भारत स्वाविमान का आ कुछ नहीं चाहिए, अपने को तो एक और एक मात्र चाहिए, कि भारत की गरीबी दूर हो, बेरोजगारी दूर हो, भुकमरी दूर हो, हमारा देश दुनिया में सबसे ज़्यादा बेववशाली बने, सबसे ज़्यादा सम्रुद्दुशाली बने, सबसे ज़्यादा संपत् में सबसे आगे अठारवी शताबदी का भारत अगर इतना उचा हो सकता है तो 21 वी शताबदी का भारत तो और उचा हो सकता है सत्ता के पद के प्रतिस्ठा के लोब और लालच के बिना सारे देश के लाखों लाखों करांतिवीर जो भारत स्वाविमान में जुड़े हैं सेनानी बने हैं ये जब लग जाएंगे अपने संकल्ब को अपनी जिजी विशा को चरम पर लेके जाएंगे मन में आत्म विश्वास लेकर आगे बढ़ेंगे कि हम इसको कर देंगे और सफल हो ही जाएंगे ऐसे आत्म विश्वास और ऐसे संकल्ब शक्ती से अगर हम बढ़ेंगे तो भगवान भी हमारी ही मदद करेगा और भगवान हमको जरूर आशीरवाद देगा ऐसी शुब कामनाओं के साथ आप सभी का बहुत आभार बहुत धन्यवाद यहां अंदोलन जिसमें हमें भ्रष्ट अचार को मिटाना है भ्रष्ट अचार करके अपने ही वतन के जैसे भाई राजीव जी ने कहा कुछ भ्रष्ट और भीमान लोगों ने सो लाग करोड रुपे से ज़्यादा अपने देश का सुदेश का धन विदेशी बेंकों में जमा कराया हुआ है और विदेशी लोगों के हाथों में अपने देश का सारा बाजार और व्यापार सौप करके करीब सो लाग करोड रुपैसे जादा लूटवाया है अब ब्रष्टाचार के उपर अंकुस्तों लगाएंगे ही ये ब्रष्टाचार करके जो धन लूटा हुआ है और विदेशों में जमा कराया हुआ है उसको भी हम वापस लाएंगे और इस देश की जो बेरोजगारी गरीबी भूखा भाव अशिक्षा जिसके बारे में बार बार भार भाराजीव जी ने बात की किस बार स्वाविमान के अंदोलन से उनको क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा बेरोजगारों को रोजगार मिलेगा या खुद का उनको स्वावलंबन मिलेगा जो अशिक्षित हैं उनको शिक्षा मिलेगी जो अपमानित हैं उनको सम्भान और साविमान के साथ जिन्दगी जीने का हाग मिलेगा भरष्टाचार की जो दुरदशाच जन्म प्रमान पत्र से लेकर कि मृत्यों प्रमान पत्र तक हमें कोई भी गवर्मेंट से सरकार से एनों से लेनी पड़े तो हर चीज के लिए भरष्टाचार इतना चारों तरफ जो हाहा कार मचा हैं अब भारसाविमान का वियानी सफल होगा क्रांति वीरों के सपनों का भारत बनेगा और दुबारा से इस वैभावशाली देश का निर्मान होगा और उस सब के लिए भगवान ने इस युग में इस समय आपको उत्पन किया है लगता है उन साथ लाख से ज़्यादा क्रांति वीरों के आत्में आपके रुप में प्रकट होई हैं और आपने तृत्व करेंगे आप अगरणी बनेंगे पुरा देश हमारे साथ खड़ा होगा जो सबसे बड़ी बात यहां से कही जा रही है और जिसमें हम जीते हैं वो यहां कि किसी में भी कोई प्रोवन नहीं है सब्ता संपत्ती का तो आईए इस मिशन में अपनी जिंदगी अपनी जवानी अपना वायभाव अपना सब कुछ जब हम इसमें अर्पित करेंगे तो निश्यत रुप से यह हमारा अभ्यान सफल होगा